नेशनल सिनेमा day है और उस मौके पर रिलीज हो रही है film chup. sunny deol की film chup के साथ एक स्ट्रैटेजी ये की गई कि film की रिलीज से पहले ही पब्लिक के लिए एक प्रीव्यू रखा गया। दस सिटीज़ में कई सारे थिएटर्स में इस film को free में दिखाया गया। यही कारण है कि कई सारे लोग इस film को पहले ही देख चुके हैं। film के रिव्यूज़ एज एक्सपेक्टेड ज़बरदस्त आए हैं, क्योंकि film का ट्रेलर ही इतना दमदार था। ये ट्रेलर थ्रिलर सस्पेंस से भरपूर था और इन दिनों ऑडियंस की पहचान आर बाल्की ने बखूबी पहचानी है और थ्रिलर सस्पेंस ज़बरदस्त तरीके से बनाई है। आज की जनरेशन की अगर बात करें तो उन्हें थ्रिलर सस्पेंस फिल्मों में ज़्यादा इंटरेस्ट है rather than romantic movies. Chup का ट्रेलर भी बहुत ज़बरदस्त था और film लोगों को पसंद आ रही है। पसंद आने के पीछे क्या रीजंस है वो मैं आपको बताऊंगी। इस film का कंसेप्ट एकदम न्यू है, अनटच्ड है। आज तक कोई भी ऐसी film नहीं बनी जो टोटली क्रिटिक्स पर बनाई गई हो कि कैसे जो film क्रिटिक्स फिल्मों को ख़राब करते हैं, गंदे रिव्यूज़ देकर उनसे एक film मेकर या उसका फ़ैन बदला निकालता है। ये कहानी है एक फ़ैन की जो अपने आप को गुरुदत्त का सबसे बड़ा फ़ैन बताता है और वो उन क्रिटिक्स को मारता है जो फिल्मों को जानबूझकर बुरी रेटिंग देते हैं ताकि वो film फ्लॉप हो, यानी कि film को ख़राब करने के लिए उसका review करते हैं, जबकि film ख़राब नहीं होती है। ये साइको किलर जिसका रोल दुलकर सलमान ने निभाया है, वो हर क्रिटिक को मारने के बाद उसके सिर पर स्टार बनाता है। film में दुलकर सलमान के अलावा श्रेया धनवंतरी है। श्रेया को पॉपुलैरिटी ओटीटी प्लेटफॉर्म से मिली और अब वो फिल्मों में आ रही है, वो अच्छी बात है। श्रेया इस film में जर्नलिस्ट का किरदार निभाएंगी, जो कि एक नई चीज़ नहीं है, वो पहले भी इस तरह के किरदार निभा चुकी है। वो दुलकर सलमान के लव इंटरेस्ट का काम करती है। इस film में pooja bhatt एक एक्सटेंडेड कैमियो में नजर आएगी, जो अपने आप को अपने दिमाग में ही हीरोइन बनाकर बैठी है और बॉलीवुड की इतनी बड़ी फ़ैन है कि वो रहती भी महबूब स्टूडियो के पास है। इस film में sunny deol एक दमदार परफॉर्मेंस करते नजर आएंगे। वेल, sunny deol का रोल इतना बड़ा तो नहीं है, लेकिन जितना भी रोल है वो दमदार है और sunny deol को इस तरह के रोल्स और ज़्यादा करने चाहिए, वो इस film को देखकर लगता है। sunny deol एक कॉप का किरदार निभाते हैं जो इस साइको किलर को पकड़ने की कोशिश करते हैं। कुल मिलाकर थ्रिलर सस्पेंस, उसमें भी ये क्रिटिक्स वाला टॉपिक और सबसे बड़ी बात अमित त्रिवेदी का जो म्यूजिक है वो इस film को शानदार बनाता है। और जिस तरह से गुरुदत्त की फिल्मों के गानों का इस्तेमाल किया गया है टाइम टाइम पर, वो बखूबी film की कहानी के साथ मैच होते हैं। हिंदी वर्जन के दौर में आर बाल्की एक फ्रेश कंटेंट लेकर आए हैं जिसे देखकर ऑडियंस को मजा आने वाला है। इस film को देखा जाए या नहीं देखा जाए तो डेफिनेटली इस film को देखना चाहिए, क्योंकि ये एक बिल्कुल ही नए टॉपिक पर, नए कॉन्सेप्ट पर film बनाई गई है। ये घिसी पिटी कहानी नहीं है।